Hello friends, this is Sumit, welcome to my YouTube channel. चलिए देखते हैं कल कौन सा stocks आप ट्रेड कर सकते हो और उसके पीछे का लॉजिक क्या है। पहला स्टॉक है हमारा रिलायंस। मैंने कल दिया हुआ था। आ, इस स्टॉक में मैंने बोला था कि इस कैंडल के नीचे अगर आ, ये इस कैंडल का लो अगर क्रॉस कर देता है तो इमीडिएट आप सेलिंग कर सकते हो, लेकिन गैप डाउन खुला और रेड कलर का ग्रीन कलर का कैंडल बनाया, थोड़ा यहाँ पे ऊपर जाने की बहुत कोशिश की थी। मैंने बोला था इस लेवल के ऊपर कोई भी एक ग्रीन कलर का कैंडल क्लोज क्लोजिंग देता है तो इमीडिएट बाइंग कर सकते हो और positional के लिए भी लेके जा सकते हो, लेकिन इधर तक जा नहीं पाया। अराउंड इसी रेंज में आके यहाँ पे फिर सेलिंग आया है और सेलिंग देख सकते हो आप कितना बड़ा सेलिंग आया है। आराम से आपको मोर देन कितना अराउंड आज के दिन 87 रुपीज़ आपको मिला है, 87 पॉइंट्स मिला है कल का। बहुत अच्छा है analysis हुआ है इसमें रिलायंस में। यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे बहुत ही अच्छा एम पैटर्न बना के ये नीचे गया है। एम पैटर्न का ब्रेकडाउन भी हुआ है और आराम से ये नीचे गया है। और आराम से आपको अगर 100 क्वांटिटी भी सेल किया होता तो आराम से आप, मैंने बोला था कि स्टॉप लॉस ये रखना है, अगर ये लेवल क्रॉस करता है तो स्टॉप लॉस ये रखना है। आराम से आपको मिल गया, more than one is to two profits आपको मिल गए। तो नेक्स्ट अभी कल के लिए मैं यही स्टॉक अभी ये कर रहा हूँ, इसका ही analysis हम करने वाले हैं। तो अगर तो अगर क, ये कल फ्लैट खुल के इसी जगह पे अगर कोई भी एक इस लेवल के 2722.85 के आसपास फ्लैट खुल के एक रेड कलर का कैंडल इस तरह बनाता है और क्लोजिंग अराउंड 2718.30 के नीचे दे देता है रेड कलर का कैंडल। एक वीक को इस लेवल को टच करना है, 2722.85 को टच करना है, क्लोजिंग इसके नीचे दे देना है, इस लेवल के नीचे। तो इमीडिएट आप उसके लो पे सेल कर सकते हो, 15 मिनट के टाइम फ्रेम यूज़ करना है। आ, उसके लो पे आप सेल कर सकते हो, इमीडिएट आपका टारगेट बन जाएगा 2700। नेक्स्ट आपका टारगेट बन जाएगा, आ, आप बाद में कॉस्ट टू कॉस्ट आपका जो लो में आप सेल करते हो cost to cost stop loss trail कर सकते हो, नहीं तो इसी लेवल के आसपास स्टॉप लॉस रखना पड़ेगा, इसका हाई के आसपास स्टॉप लॉस रखना पड़ेगा और two thousand seven hundred first target होगा। फर्स्ट टारगेट के आप आसपास आप बुक कर सकते हो, नहीं तो आप इस लेवल तक लेके जा सकते हो 2690 और 2600।
78.95 के आसपास आप ले लेके जा सकते हो रिलायंस को। नेक्स्ट अगर फ्लैट खुल के ये इस लेवल के आसपास 2722.85 के ऊपर कोई भी एक ग्रीन कलर का कैंडल क्लोजिंग देता है, क्लोजिंग देने के बाद ही आप उसके हाई पे आप बाइंग कर सकते हो और इमीडिएट आपका टारगेट रहेगा two thousand seven hundred fifty two point seven five आपका टारगेट रहेगा, पहला टारगेट। इधर आने के बाद आप बुक करना पड़ेगा क्योंकि इस लेवल के आसपास सेलर्स है, फिर से ये पुश कर देंगे तो यही इसी रेंज में ये ओवर करते रहेगा, तो फर्स्ट टारगेट मिलते ही आप बुक करना पड़ेगा। तो ये था अगर इसके ऊपर क्लोजिंग देता है तो। अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुलता है अराउंड डायरेक्ट इस लेवल के आसपास एक गैप डाउन एक कैंडल खुलता है, इमीडिएट आप उसके लो पे शॉर्ट सेल कर सकते हो। पहला टारगेट आपका 2670, 2660 और 2650 रहेगा आपका टारगेट। नेक्स्ट स्टॉक है हमारा बी सॉफ्ट। बी सॉफ्ट में आप देख सकते हो कि यहाँ पे पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे आ, यहाँ पे कल फ्लैट खुल के अराउंड 359 के आसपास, इस लेवल के आसपास एक वीक टच करके रिटेस्ट होके एक रेड कलर का कैंडल बनाता है फर्स्ट पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, तो उसी के लो पे आप शॉर्ट सेल कर सकते हो। इमीडिएट आपका फर्स्ट टारगेट रहेगा 355.95, नेक्स्ट टारगेट आपका रहेगा 354 और नेक्स्ट टारगेट 351। ये आपका पहला ये ये हर्डल रहेगा। 351 के बाद एक बार होवर कर सकता है। होवर करने के बाद अगर स्टॉप लॉस आपने इस जगह पे रखना पड़ेगा 354, क्योंकि इस लेवल अगर ये लेवल ब्रेक कर देता है तो नेक्स्ट आपका टारगेट यही बन जाएगा 344 आपका लेवल टारगेट बन जाएगा। अगर ये फ्लैट खुल के इस लेवल को 359.05 के लेवल को रिटेस्ट करके नीचे आ जाता है और रेड कलर का कैंडल बनाता है, वो भी 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे, आ, उसके लो पे आप शॉर्ट सेल कर सकते हो। ये टारगेट्स मैंने बता दिए। और बहुत बड़ा गैप डाउन गैप अप खुलता है अराउंड 366.80 के आसपास एक ग्रीन कलर का कैंडल क्लोजिंग देता है। क्लोजिंग देते ही आप उसके हाई पे बाय कर सकते हो। इमीडिएट आपका फर्स्ट टारगेट रहेगा ये 370, नेक्स्ट टारगेट आपका three hundred seventy one, seventy one point five zero रहेगा। बाइंग में क्वांटिटी थोड़ा कम रहना है इसमें। अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुलता है और इस लेवल के आसपास एक वीक टच करके नीचे आके एक रेड कलर का कैंडल ऐसे क्लोजिंग देता है, तो इमीडिएट आप उस कैंडल के लो पे विक बनाना है, उस कैंडल पे लो पे आप शॉर्ट सेल कर सकते हो। Immediate first target 355, second target 351.60, third target 344 आपका intraday के लिए टारगेट्स रहेंगे। नेक्स्ट है आपका कोटक बैंक। कोटक बैंक में आप देख सकते हो कि फर्स्ट, हाँ, कोटक बैंक में अगर एक मिनट, ओके, कोटक बैंक में आप देख सकते हो आ, इस लेवल के आसपास अगर फर्स्ट कंडीशन है, इस लेवल के आसपास फ्लैट खुल के one thousand seven hundred ninety eight point zero five के आसपास एक विक टच करके एक रेड कलर का कैंडल बनाता है और इसके नीचे क्लोजिंग देना है। One thousand seven hundred ninety five point two zero के नीचे एक रेड कलर का कैंडल क्लोजिंग देना है। इमीडिएट आप उसके लो पे शॉर्ट सेल कर सकते हो। First target one thousand seven hundred eighty three point eight five रहेगा। नेक्स्ट टारगेट आपका आराम से आपको मिल जाएगा one thousand seven hundred thirty seven point nine zero. Stop loss आपका उस कैंडल का हाई रहना है, रेड कलर कैंडल का। अगर फ्लैट खुल के 1798.05 के आसपास एक ग्रीन कलर का कैंडल उसके ऊपर क्लोजिंग देता है, 1798.05 के ऊपर क्लोजिंग देता है, इमीडिएट उसके हाई पे आप बाइंग कर सकते हो। क्वांटिटी थोड़ा कम रहना है और फर्स्ट टारगेट आपका 1811.60 रहेगा। क्वांटिटी थोड़ा कम रहना है, स्टॉप लॉस इस कैंडल का लो रहेगा और ये टारगेट आने के बाद ही आप बुक कर सकते हो, क्योंकि इस लेवल के आसपास फिर ये सेलर जोन है, यहाँ पे फिर सेलर्स पुश करेंगे और इसी लेवल के आसपास बाद में होवर करते रहेगा। तो फर्स्ट टारगेट मिलते ही आप बुक कर लीजिए, रिस्क फ्री रहिए। नेक्स्ट है हमारा एशियन पेंट्स, नेक्स्ट स्टॉक। यहाँ पे देख सकते हो कि ये सेल, सेलर एरिया है, ये ये सेलर एरिया, सेलर्स ने इसके नीचे अगर इसके ऊपर क्लोजिंग देता है तो इमीडिएट आप उस ग्रीन कलर के कैंडल के ऊपर आप बाइंग कर सकते हो, स्टॉप लॉस उसका लो रहेगा। अभी सेलर एरिया के नीचे ही सेलर्स विन हो गए हैं, क्लोजिंग ये देखिए इसके नीचे दे दिया है, तो अभी सेलर्स बहुत हावी है। सो अभी क्या करना है आपने, अगर फ्लैट खुल के इस लेवल के आसपास एक ग्रीन रेड कलर का कैंडल बनाता है तो इमीडिएट आप शॉर्ट सेल कर सकते हो उसके लो पे। ये two thousand seven hundred six point five zero उसका स्टॉप लॉस रहेगा। इमीडिएट आपका टारगेट रहेगा two thousand six hundred eighty three point nine zero. अगर ये टारगेट अचीव हो जाता है तो इमीडिएट बुक कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे बायर्स फिर एक्टिव हो जाएंगे और इधर फिर से आ जाएगा, ऐसे हो जाएगा, होवर करते रहेगा। अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुलता है अराउंड इस लेवल के आसपास, इसके नीचे गैप डाउन खुलता है ऐसे एक कैंडल और two thousand six hundred eighty three point nine zero के नीचे एक कैंडल क्लोजिंग देता है, इमीडिएट आप उस उसके लो पे शॉर्ट सेल कर सकते हो। और, और फर्स्ट टारगेट आपका 2650.95 रहेगा और सेकंड टारगेट आपका 2625 रहे, रहेगा। इधर जब जब गैप डाउन होता है तो थोड़ा प्राइस एक्शन देख के शॉर्ट सेल कीजिए, क्योंकि रिस्क बहुत ज़्यादा रहेगा। रिस्क ये इतना आपका रिस्क रहेगा इतना बड़ा और रिवॉर्ड आपका इतना बड़ा रहेगा। सो देख के ट्रेड कीजिए, क्योंकि रिवॉर्ड रिवॉर्ड भी बड़ा है, रिस्क भी बड़ा है, तो देख के थोड़ा ट्रेड कीजिए। अगर बहुत बड़ा गैप अप खुलता है इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग देना है एशियन पेंट्स में two thousand three seven hundred thirty six point zero five के ऊपर क्लोजिंग देना है। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू. वीडियो अच्छा लगा तो please like, share, comment and also subscribe to my channel. Thank you.